दोस्तों अगर आप वीडियो मिक्सिंग सीख कर नाम और पैसा कमाना चाहते हैं तो फिर ये चैनल आपके लिए ही है नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी लोगों का हमारी यूटुब चैनल प्ले एडिट शेलूशन में इस चैनल पर मिलता है आपको शेलूशन के साथ साथ विश्वास भी तो आशा करता हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ दोस्तों आपको वीडियो मिक्सिंग से संब्दित कोई भी प्रब्लम हूँ वो प्रब्लम हाड़्वेर से संब्दित हो या फिर सॉफ्टर से संब्दित आप मुझे वाट्सप या कॉल करिए और सेलूशन लीजिए बिलकुल फ्री नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी लोग का एक बर फिर हमारे यूटूब चैनल प्ले एडिल सॉलूशन में और आज एक PC बिल्ड की वीडियो फिर मैं आप लोग के लिए लेकर के आया हूँ सबसे पहले कि जो भीया जी हमारे पास खड़े हैं इनके विसे मैं आपको परिचे करा दूँ स्वागत करेंगे हम इनका और इनका जो सुब नाम है सर अपना पूरा कंप्लीट परिचे बताई है मेरा नाम धीरज कुमार है और मैं फरिदावाद से हूं रहने से जो देली एंसारी के पास पड़ता है और मैंने सर की वीडियो आज सच्छे मेने पहले देखी थी मुझे काफी अच्छी लगी और मैंने काफी इस PC को बनाने क है ट्रेन से और कब चले हैं सर आप वहां से साम को ठीक है और आज हमारे पास पहुंचे हैं तकरिबन एक एड़ घंटा पहले यानि की समय दो बज़ रहे तो मान के चलि साड़े 11-12 बज़े हमारे पास पहुंचे हैं इनकी जो PC बनानी है वो बनानी है Core i7 और जैसा कि आप फिर सोचेंगे सर DDR4 से DDR5 पे लेकर क्या हैं तो जायर सी बाते की चार्ज बढ़ गया होंगे लेकिन ऐसा नहीं हमने उसी प्राइज में उसको एड़ेस्ट किया हुआ है 9700 पे में पहले DDR4 के साथ बनता था 12700 के प्रोसेसर के साथ 32GB रैम आज भी जो मशीन बन रही है वो DDR5 मदरबोर्ट DDR5 रैम 22GB उसके साथ ही यह मशीन बन रही है और प्राइज अभी भी वही है 9700 पे मसीन की स्पीडर परफॉर्मस काफी बहतर होने वाली है कैबनेट बहुत ही शांदार लगाने वाले हैं मदरबोर्ट बहुत ही शांदार लगाने वाले हैं रैम 32GB DDR5 SSD 250GB M.2 NVMe High Speed SSD चलिए बढ़ते हैं आगे और जानकरी आपको यह उपलब्द कराते हैं कि आज जो प मैसा देखा होगा और आपने भी देखा होगा कि जिनकी मशीने बनती हैं उनको वापस फिरम कैमरे पे लेते हैं यह जानने के लिए कि मेरे काम से वह संतुष्ट हो पाए हैं या नहीं हो पाए हैं उनको मेरा काम करने का तरीका पसंद आया या नहीं आया मशीन की बिल्ड क ते हैं और उसके बाद आपको जानकारी देते हैं डोस्त Hmm दोस्तू आज हम लगाने वाले हैं और यह मदर्बोर्ट काफी जबर्दस्त है ड्र 5 के साथ है और ड्र 15 ही जो काफी इसकी जो डिजिटल वी-आरे में जबर्दस पीसी बन करके आने वाले वाले बफरिंग तो बिल्कुल भी नहीं मिलेगी टाइमन बिल्कुल स्मूथ चलेगा रेंटर की टाइमिंग एक घंटे का अधिक सदिक 5-6 मिनट मतलब तब्यत मस्त हो जाएगी साथ इसमें लगाने वाले है 2TB की हाड़ ड्राइब कंप्लीट इनको वीडियो डिटिंग का डेटा भी लेना है 2G को और इसके बाद इसमें 650W की सप्लाई एक M.2 NVMe SSD 250GB और इसके बाद मैं आपको बता दू कि एक RGB कैबिनेट लगने वाली है यहाँ पर आप देख पार होंगे यह कैबिनेट लगने वाली है और CPU कूलर लगेगा 120 mm का बड़ा वाला तो यह सारा माटेरियल लगा करके और अपने पास भी टाइम ने रहती है इतना वीडियो एडिट करने का तो अब हम वीडियो शॉट करने वाले हैं यानि कि बस क्या मशीन बन रही है उसमें सामान क्या लग रहा है उसकी परफॉर्मेंस कैसी है पार्सल से जा रहा है या लेने आए है मसीन की बिल्ड लगा हुआ है यानि कि इसके साथ वाइफाई भी है पीछे की सैडम आपको दिखाना चाहेंगे इसका बैक पैनल काफी खूबसूरत है आपको दिखाई दे रहा होगा और पूरी कम्प्लीट वाइरिंग और टाई करके हमने सारा इसको पूरा कम्प्लीट बेहतर तरहीं से को कर दिया हुआ है यहां पर गीगाबाइट के तरफ से आने वाला 650 वाट की पावर सप्लाई लगी है जो कि 80 प्लस ब्रॉंट सटिस्वाइट पावर सप्लाई है और यहां पर हाड ड्राइब अभी लगाना बाकी है जो कि अभी डेटा इनका कॉपिंग में लगा हुआ है चलिए बढ़ते हैं आगे और बाकी की जानकरें आपको देते हैं कि इस मशिन की कम्प्लीट विंडोज वगर डाल करके मैनूल बायो सेटिंग करके इस मशिन को OK कर लेते हैं वापस कैमरे पर आकरके इसकी RGB और इसकी परफार्मस के विसमें बात करते हैं और जिनका PC अभी विया जी को उनको भी हम कैमरे पर लेंगे उनसे जानने कोशिश करेंगे कि मेरे द्वारा बनाएगे मशिन से वह संतुष्ट है या नहीं है मशिन की परफार्मस और इसकी जो स्पीड और बफरिंग है वह कैसी है और इस मशिन को चला करके कैसा उनको अनुभा प्राप्त ह हुआ कैसा लगा यह पूरी जैनकर हैं आपको इस वीडियो में देंगे और यह जो मशिन बन नहीं है मैं आपको पहले ही बता चुका कि यह कोर आई से वे नहीं क्यानबे जार साथ सो रपे की मशिन अगर इस तरीके का कंप्यूटर आप भी बनवा करके अपने घर तक मंग दोस्तों बड़ते हैं चलिए बढ़ते हैं और उसमें आपके सामने हैं और मशीन पूरी तरीके से कंप्लीट कर चुके हम बताना चाहेंगे कि इसके साथ 5G इंटरनेट भी चला सकते मतलब 5G के लिए अलग से वाइफाई लगा हुआ है अलग से मतलब अलग से आपको डों कर दूब कि यह DDR5 मशीन है i7 32G RAM के साथ एंटीना इसके साथ मिल रहा है जो कि आप ऊपर देख पा रहे होंगे मशीन की खूबसूरती आपके सामने है बिल्ड क्वालिटी काफी जबर्दस्त है और फ्रेंट में तीन फैन 120 mm के टॉप के साइड में भी फैन लगे हुए है डस मशीन की बिल्ड क्वालिटी कैसी लगी आपको काफी अची लगे सर देखिए जब आदमी चलता है कहीं पे तो एक उमीद लेकर के वो चलता है जो उमीद था वो पूरा हुआ कि की आप दिलि के पास से हैं और यहां से नजदेक आपका दिल्ट था दिल्ली बहुँत बड़ा मार्केट है और दिल्ली के आगे तो गोरख- उरकपुर मार्केट कुछ भी नहीं है . जी बिल्कुल मशीन की भफरिंग बिल्कुल शांदर.. रेंटर की स्वीड काफी यह मशीन उपर वाला फैन छोड़ करके 91,700 रुपे की मशीन है और ऐसा मशीन अगर आप बनवा लेते हैं तो आराम से मेरे बनाए हुए प्रोजेक्ट बे एक दिन में कम से कम पांच से छे कैसरट आप बना लेंगे प्रोजेक्ट मेरे जो बने हुए रेडिमेट है कौपी पेस्ट पर यह पूरा काम होना है आपको बहुत ज़्यादा उसमें दिमाग पर टेंशन लेनी की जूरत नहीं बगर टेंशन के आप काम कर सकते हैं और यह मशीन आप बनवा करके अपने घर तक भी मंगवा सकते हैं य अगर दूर से हैं तो आप यहां पर आने कामन बनाए होंगे तो बहुत पर आपके दिमाग में यह चीज़ आया होगे कि जाएं ना जाएं कुछ लोग ऐसे भी होंगे आपके मित्र वगरा जो यह कहांगे कि अरे तुम उधर कहां जा रहे है उल्ता लोग उदर भागती ज है ठीक है तो यहां ना करके आप गुरगपुर जाने के जूरता है पर वही है आपकी बाते सुनके और जो आप स्पीड दे रहे थे ना मैंने कई जह करा और कई लोगों से मैंने पूछा तो वह स्पीड निकल के निया रही थी जो मुझे चाहिए थी बिल्कुल ठीक है और देटला को नों लगा रहे हैं अब आप वही सिस्टम सिर्फ साथ दार वी आए फाइब में निकाल के दे रहे तो यह बहुत बड़ी बात थे में और मैं नहीं बोलता हूं जितने लोग के पीसी बने वो बताते हैं कि मैंने देख तो वही चीज़ है और वह देख करके फिर आपके मिद्व वगर आपको देख रहे हैं या बाकी और भी जो लोग आपको इस समय देख रहे हैं मेरे हां आप लगब तीन गहन्ते से बैठे हैं तो यहां पर आपने क्या रीड किया कैसा काम लगा कैसी सर्विस बहुत अच्छे सर कार और काम तो है जबर दस आपका जी है जैसे की आपके तो बैठे हो ने की ज्याले सर्विस पूरी मिल रही है ने इस सबुक्ल सर्विस अब करी बहुत अच्छी है और है करी côngogen को दो नश। आहूए-पर देखे ए हो आते dzięki outs, कॉल पे कॉल अते हैं अभी तो हो apply तो मेरा पूरा हो गया चली बहुत अच्छी बात है बहुत अच्छा है यह सुनगर के कि सामने वाले मेरे काम से संतुस्त हैं तो समझे की पूरी सब्सक्राइब कर सकते हैं पूरी जनकारी मिल जाएगी उमीद करता हूं दोस्तों कि मेरे द्वारा दी गई जनकारी सब संतुष्ट हो चुके होंगे इसके बाद भी अगर आपके मन में कोई सवाल चल रहा है तो आप मुझे वाट्साप या कॉल कर लिजेगा मिलेंग अगल